मम्मी जी आप यहाँ हैं मैं आपको डूंट रही थी क्या हुआ बहु क्या काम है मैं अभी छट पर चले गई थी पड़ेले ने अभी यहीं आई हूँ बहु बताओ क्या हुआ मम्मी जी ये ओपीस से नहीं आए time भी बहुत ज़्यादा हो रहा है और में पोन भी नहीं उठा रहे मेरा मन में अजीव अजीव से उल्जन हो रही है मम्मी और मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कहीं ये किसी और लड़की के चक्र में तो नहीं मम्मी जी बहु तुम हमेशा ये गल्ट गल्ट चीज़े क्यूं सोचती हो ये भी हो सकता है कि वो ट्रक के गाड़ी के नीचे आ गए हो कहीं उसका एक्सिरंट ना हो गया हो तुम ये सब नहीं सोच सकती हो हमेशा लड़की के चक्कर में सोचती रहती हो नहीं अगर मैं गल्द सोच रही हूँ तो कौन सा आप अच्छा सोच रही है उनके एसिजन्ट के बारे में आप ये अच्छा सोच रही है और आपको सोचना चाहिए कि वो अच्छे से गर आ जाए अरे मैं एसिजन्ट के बारे में थोड़ी सोच रही हूँ वो तो मैं तुमको बता रही थी कि तुमको कभी-कभी ये चीजें भी सूच लेनी चाहिए हमेशा लड़की के बारे में सूचती रहती हो मेरा बेटा ऐसा नहीं है अच्छा ठीक है मम्मी जी मम्मी जी आप खूल करके देख लेजिए वो सकता है कि आपका पूल बो उठा ले अच्छा ठीक है मैं यहीं पूछ लेती हूँ हेलो हाँ बेटा अरे हम कब से इंतजार कर रहे हैं तुम कहा हो अच्छा हाँ बेटा तुम बहु का पूल रसीब नहीं कर रहे थे बहु हो में सब पूछ रही थी हाँ हाँ अच्छा चलो ठीक है बेटा मैं बहु को बता देती हूँ हम लोग काफी परिसान हो रहे थे टाइम भी ज़्यादा हो रहा था हाँ अच्छा ठीक है बेटा आज आओ जल्दी से ओके ऐसा है बहु बेटा ट्राप्तिक में फसा हुआ है तो इसी लिए उसको लेट हो रहा है बोला है थोड़ा आने में लेट होगा अभी आ जाओंगा अच्छा ठीक है मम्मी जी बहु जाओ चाई बना लो और खाने जली बना लाओ तब तक अच्छा ठीक है मम्मी जी देखो सही कहीं इतने तो नहीं रख दिया कुछ रख देती हूँ तो ऐसी बूल जाती हूँ याद ही नहीं रहता अरे बहु प्रीज में गेंटा कितने रखा हुआ है मम्मी जी मैं नहीं रखा है क्या हुआ अरे प्रीज में कहीं गेंटा रखा जाता है गेंटा क्यों रखा तुमने प्रीज में मम्मी मैं बुक में देखकर रेस्पी बना रही थी काने की तो उसमें लिखा हो था कि एक गेंटा प्रीज में रखे अरे तो रेस्पी को बोला होगा ना जो बना रही थी उसको बोला होगा कि एक गेंटा फ्रीजिम रखें ये थोड़ी बोला होगा कि एक गेंटा लाके फ्रीजिम रखें इतना दिमाग तो तुम को लगाना चाहिए अरे सच में ममी मुझे लगा कि उसमें लिखा हुआ था गेंटा फ्रिजम रखो ये तो मेरा दिमाग ही काम में किया ममी जी सच में दिमाग होगा तब काम करेगा न ऐसे क्यों कह रही है मम्मी जैसे लग रहा है मुझे दिमाग ही नहीं है अर देख तो लिया कितना दिमाग है अभी तो फ्रीजे में गेंटा रख रख कर रेसिपी बना रही हो अच्छा चलो जो बनाई हो अब ले आओ मैं चल रही हूँ रूम में बैट रही हूँ ठीक है मम्मी जी आप चलो मैं ले आती हूँ मम्मी जी टेस्ट करके देखिए कैसा बना है बहु ये के गोबर बना के लिए आई हो मम्मी जी आप गोबर भी टेस्टी है क्या गोबर नहीं टेस्टी हूँ गोबर की तरह बनाई हो तो बोल रही हूँ बहुत बोलती हूँ पर से अरे ममी जी, मुझे लगा न, आप बोली है कि गोबिर की तरह बना है तो मैं बही सोच रही थी, ममी जी, लग रहा है कि गोबिर टेश्ती है क्या चलो ठीक है, ऐसे ही बना के सीखो, बनाती रहोगी, तो सीख लोगी बनाना जल्दी से ठीग है ममी जी आप लोग कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपकी भूख कैसे खाना बनाती है और अभी तक हमारे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्क्राइब जरूर करें बाई गाइज